इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने फ़ोन में App Cloner को रीसेट करना चाहते हैं, हो सकता है आपने कोई भी एप्लीकेशन क्लोन की हो, चाहे फेसबुक हो, व्हाट्सएप हो, Instagram हो या फिर कोई दूसरी एप्लीकेशन हो, आपने क्लोन की हो और आपको उसमें प्रॉब्लम आ रही हो किसी भी तरह की, तो आप App Cloner को रीसेट कैसे करें, आइए जानते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाएं। इसके बाद नीचे आपको ऐप्स दिखाई देगा, ये रहा ऐप्स, इस पर क्लिक करें और यहां पर है App Cloner, इस पर क्लिक करें। इसके बाद यहां पर एडवांस सेटिंग्स में जाएं और यहां पर आपको दिखाई देगा थ्री डॉट, इस पर क्लिक करें। यहां पर है Reset App Cloner, इस पर क्लिक कर दें। तो यहां पर देखिए मैंने अभी तक कोई भी चीज क्लोन नहीं की है, इसलिए यहां पर लिखा रहा है you haven't created any app clone yet. But अगर आपने कोई भी ऐप को क्लोन किया होगा तो यहां से आप App Cloner को रीसेट कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप App Cloner को रीसेट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। Bye bye.